कोरोना की दहशत के बीच एक बहुत ही राहत भरी खबर आई है। जिलाधिकारी ने कोविड टीकाकरण अभियान के संदर्भ में जिला टास्क फोर्स की समीक्षा बैठक लेकर टीकाकरण की तैयारी का नियोजन करने का निर्देश संबंधित विभाग को दिया है।
जिलाधिकारी रविंद्र ठाकरे ने कहा कि कोरोना की वैक्सीन दिसंबर के अंत या जनवरी के पहले सप्ताह में उपलब्ध हो जाएगी। डॉक्टर, नर्स और कोरोना के गंभीर मरीजों को पहले टीका लगाया जाएगा। प्रत्येक कोरोना योद्धा को टीका लगाया जाएगा। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग सभी स्तर पर सूक्ष्म नियोजन करे। टीकाकरण नियोजन के संदर्भ में जिला टास्क फोर्स की बैठक में सीओ योगेश कुमेसकर, अपर जिलाधिकारी श्रीकांत फड़के, निवासी उप जिलाधिकारी Ravindra Khanjaji, United Nation Development Programme के अश्विनी नागर, विश्व स्वास्थ्य संगठन के doctor Mohammad Sajid, DHO doctor Deepak Selokar, जिला शल्य चिकित्सक डॉक्टर दीपक थेटे, वैद्यकीय अधिकारी doctor Praveen Gantawar, Indian Medical Association की डॉक्टर अर्चना कोठारी आदि इस समय उपस्थित थे। टीकाकरण के लिए जिले में कुल पाँच सौ सत्तानवे टीका लगाने वाले नर्सिंग स्टाफ की संख्या निश्चित की गई है। इसमें मनपा में 209 और ग्रामीण में तीन सौ अट्ठासी का समावेश है। जिले में कुल दो हजार छह सौ इकसठ जगहों पर टीकाकरण केंद्र स्थापित किए जाएंगे। इनमें मनपा सीमा में 902 और ग्रामीण में एक हजार सात सौ उनसठ केंद्र होंगे। टीका लगाने वाले व्यक्ति की आरटीपीसीआर जांच की जाएगी। टीका लगाने के बाद आधे घंटे तक उसे केंद्र में ही रोका जाएगा। डॉक्टरों व नर्सों की सूची तैयार करना शुरू कर दिया गया है। जिनके नाम अब तक पंजीकृत नहीं हुए हैं, उन्हें जल्द ही नाम शामिल करवाने की अपील भी ठाकरे इन्होंने की है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट INBCN News nagpur.